भारत सरकार खेल मंत्रालय ने आज Web Portal Launch किया है। इंटरनेशनल प्लेयर्स, उनके कोचेस के लिए कैश रिवॉर्ड्स के लिए, पेंशन स्कीम्स के लिए या खिलाड़ियों के वेलफेयर के लिए जो योजनाएँ हैं, अब उनको सरकारी दफ्तर या कर्मचारियों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशंस वो दर्ज कर सकते हैं। डिजिटल India को और आगे बढ़ाते हुए जब हम बात करते हैं मोदी सरकार की ईज़ ऑफ लिविंग और ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की योजनाओं की, उसी तर्ज पर इसको लागू किया गया है। यहाँ पर टेक्नोलॉजी का उपयोग होगा और ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी आएगी, यानी कि आप Web Portal पर जाकर अपनी एप्लीकेशन डाल सकते हो। पारदर्शी प्रक्रिया से उसको कम समय के अंदर उस पर निर्णय लिया जाएगा। अब आपको स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ India या खेल संस्थाओं के चक्कर या सरकारी कर्मचारियों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। जहाँ पर आपको एक साल से दो साल तक का समय भी लग जाता था, अब चंद दिनों के अंदर आपकी एप्लीकेशन पर कार्रवाई होगी। ये बहुत बड़ी सुविधा है। मिनिमम गवर्नमेंट और मैक्सिमम गवर्नेंस की बात जो मोदी सरकार करती है, उस दिशा में एक बड़ा कदम है, ये खेल मंत्रालय ने उठाया है। Deendayal Upadhyay sports person welfare scheme, जिसके माध्यम से खिलाड़ियों को सुविधा लेनी तो वो भी ऑनलाइन एप्लीकेशन दर्ज कर सकते हैं। इंटरनेशनल खिलाड़ी जो पहले मेडल जीत कर आते थे और उनको एप्लीकेशन भरने में बहुत दिक्कत आती थी, अब वो ऑनलाइन कर सकते हैं, उनके कोचेज ऑनलाइन डाल सकते हैं। इसी तरह से ही नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड, इस पे अगर आपको पैसा देना है, कंट्रीब्यूट करना है खिलाड़ियों के लिए, खेल सुविधाओं के लिए, खेल संस्थाओं के लिए या खेल टूर्नामेंट्स के लिए, तब आप अपनी अच्छी कमाई का पैसा वहां पर कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। चाहे वो व्यक्ति है, इंडिविजुअल्स हैं या इंस्टीट्यूशंस हैं या कॉरपोरेट जगत है या कोई संस्था है, वो अब अपनी ओर से कंट्रीब्यूशन ऑनलाइन भी नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड पे कर सकती है, जिससे खेल खिलाड़ी और खेल, खेल की गतिविधियों को और बल मिलेगा और इसका बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। इसी तरह से पेंशन जो पूर्व खिलाड़ियों को अप्लाई करनी पड़ती थी, वो भी दर दर भटकते थे, अब उनको ऑनलाइन ही एप्लीकेशन डाल सकते हैं और उन पर भी जल्द से जल्द कार्रवाई की जाएगी। ये पारदर्शी तरीका भी होगा और जवाबदेही भी तय होगी। टेक्नोलॉजी का उपयोग होगा तो ईज ऑफ लिविंग इसके माध्यम से हम उसको भी हासिल कर पाएंगे।
Sir, adopt a game, adopt a player, वो क्या स्कीम है और लोग कैसे बेनिफिट है?
कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जहां एक और कॉर्पोरेट जगत के लिए है, लेकिन आज मैं एक अनुरोध देश भर के लोगों से करना चाहता हूं, खेल प्रेमियों से करना चाहता हूं कि नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट फंड में ऑनलाइन जाकर आप कंट्रीब्यूट कीजिए। You can adopt a player, you can adopt a game, you can adopt a sports infrastructure, you can adopt a sports event. यानी कि आप किसी भी एक खिलाड़ी के लिए, एक खेल के लिए, खेल की सुविधाओं के लिए या खेल की प्रतियोगिताओं के लिए अपनी ओर से कंट्रीब्यूशन दे सकते हो। आपका एक एक रुपया जो खेल के बढ़ावे के लिए दिया जाएगा, उससे खेल और खिलाड़ियों को बल मिलेगा और इससे हम देश को और आगे खेलों में ले जा सकेंगे।